जैन्दे अवरिवन आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आर्मी ग्रूप C की जोब में नाय डूटी आलाउंस का क्या performance रहता है किस परकार से आपको नाय डूटी आलाउंस मिलता है किस स्थिती में आपको नाय डूटी आलाउंस मिलेगा इसका official later अपन देखने वाले है ministry of defense का later मा आपको दिखाने वाला हूँ एक गंटे में calculation आप कैसे करेंगे कि कितना calculation करेंगे कि किस हिसाब से आपको आपका जो allowance है वो एक गंटे का मिलने वाला है मतलब आप किस गंटे में कितने गंटे आपके duty करते हैं तो किस हिसाब से आपको allowance मिलने वाला इसकी पूरा calculation के साथ अपरी जानकारी इस वीडियो में लेने वाले है तो वीडियो को complete देखें जिसको भी allowance अभी तक नहीं लिया है और भी allowance नहीं मिलता है वो candidate जरूर इस वीडियो को देखें जो भी employee अभी फिलाल duty जोइन की स्क्रीन पे आप ये letter देख सकते हैं जो कि government of India का ministry of defense का ही ये letter जारी हुआ है जो कि 25 जुलाई 2020 का ये letter official letter है जो कि आप website पर भी जाके download कर सकते हैं इसका letter का copy लेने के लिए हमारे telegram group पर personal message करके letter ले सकते हैं बहुत सारे candidate अभी जोइनिंग किया है जो कि आपके चोकिदार की duty के लिए आप एग लेबल है जो कि बहुत सारे चोकिदार duty आपने AC center में भी विकेंच से निकली थी और अधर भी बहुत सारे unitों में इसके अलावा आपके जो भी night duty allowance के लिए पूरा complete जानकरी इस letter में आपका दिये गया है किस परकार से आपकी कौनशी night duty पे आपको लागू है कितने गंटे के night duty पे कितना amount आपको मिलने वाला है यह सभी जानकरी आपको दी गई है इसमें आप देख सकते हैं पहले आपका देख सकते हैं साइट पे आपके इंक्लोज आपका कर सकते हैं उसमें देख सकते हैं उसका complete later इसमें लगाया गया है नीचे 2020 का तेरा साथ 2020 का complete later इसमें लगा हुआ है और यह साथ इसमें आप complete आप देख सकते हैं इसमें दिया गया है कि जो भी आपका defense civilian के कंट्रोल में जो भी आते हैं उनके लिए implementation आपका किया जाएगा इसका आपको website पर जाके भी download कर सकते हैं इसमें MOD की website पर जाकर आपके MOD आप DOD आपको जाएंगे फिर employee corner में जाएंगे तो Sion CPC में यह लेटर आप download कर सकते हैं इसमें आपको सभी डारेक्टरेड को आपको दिया हुआ है देख सकते हैं सभी एर डारेक्टर है चाहिए medical branch है GS branch है code branch है सभी branch को यह लेटर दिया हुआ है यदि आपके पास पहुंचा भी होगा आपके official आपकी जो भी है जो भी administration branch है आपके आपके यह लेटर गया होगा जो भी बाबू आपका बैठता है उनके पास यह लेटर मिल भी जाएगा यदि नहीं भी मिलता है तो आप telegram group पर personal message करके यह लेटर मुझे मांग सकते हैं यह सभी जगे आपका department में दिया हुआ है चाहिए कोई भी department है चाहिए EME का department है चाहिए signal का चाहिए आपका MES का department है चाहिए और कोई भी department है सभी department में बेजा हुआ भी है लेकिन आपको यह दि नहीं भी मिलता है तो भी आपका यह लेटर की कोपी मांग सकते हैं इसमें DOPT training जो personal department है वाज के लिए यह लेटर जारी किया गया था जो कि आप implementation सभी साथ center government के employee पर यह रहता है जिसमें आपका दिया हुआ है जिसमें implementation night duty के लिए आपका दिया हुआ है night duty allowance किस किस को लागू होगा और कितने बज़े से कितने बज़े के बीच में आप duty करेंगे तो यह night allowance आपको मिलेगा यह complete आप देख सकते हैं इसमें आपका पूरी चीज़े दी गई हैं कितने hours पर आपको कितना आपको मिलने वाला है amount वो भी नीचे आपका दिये गए इस point में आप देख सकते हैं आपका जो second point आपका दिया हुआ है night duty will be affected duty performed between 10 बज़े से लेके आपके सुबह के 6 बज़े तक यह दि आप duty करते हैं तो ही duty night duty आपकी मानी जाएगी जो भी candidate अभी फिलाल कहीं भी duty यह कर रहे हैं जिसमें 10 बज़े से लेके सुबह आपके 6 बज़े तक के बीच में यह दि आप duty कर रहे हैं तो आपका duty लाउंस जो भी night duty लाउंस है वो लागू रहेगा 100% लागू रहेगा किसके लिए नहीं लागू रहेगा वो मैं आपको बताऊँगा कि जो भी आपके मिलिटरी अस्पताल में पेसेंट केर अलाउंस जो ले रहे हैं पहले से पेसेंट केर अलाउंस जो ले रहे हैं मिलिटरी अस्पताल में कुछ ट्रेड ऐसी हैं जो की जैसे वार्ड साई का सफाई वाली और जैसे वासरमेन भारबर ये सबी ट्रेड्स पहले से ही आपके जो ट्रेड वाजो भी मिलिटरे स्पताल में आपके जो क्या है पहले से आपका जो भी पेसेंट केर अलाउंस है वो ले रहे हैं इसकी वजह से उनको ये लागू नहीं रहेगा उनको पेसेंट केर ही अलाउं की तो उनके लिए आपका ये अलाउंसेज लागू रहेंगे सबसे मुख्य रूप से है चोकिदार चोकिदार की नाइट की डूटी लगती है और अलाउंसेज नहीं मिलते हैं तो उसके लिए आपका लेटर है इसमें आप देख सकते हैं इनफॉर्म आपका वेटेज बोर दा टेन मिन्ट के लिए वेटेज आपका दिया जाता है इसमें आप देख सकते हैं सेलिंग आपकी मिनिममं सेलिंग आपकी 43,600 से बेसिक आपकी ज्यादा नहीं होने चाहिए इससे कम basic आपकी होती है तो ही night duty आपका allowance लागू रहेगा आपकी basic मैं आपको बता रहा हूँ कि जो भी basic आपकी फिला नए एक अड़ेट जो भी लगे है उनकी 18,000 basic है तो आपको अब कैसे calculation करना है आपको कैसे आपका allowance मिलना है वो आपका इसमें complete दिया गया है कि night duty allowance आपको one house मतलब एक गंटे के rate के किसतना amount आपको मिलने वाला है वो भी इसमें दिया हूँ है इसमें आपका basic pay and DA को मिलाना है मतलब आपका 18,000 प्लस आपको मिलाना है जो नएक अड़ेट है उनकी तनक्या को बता रहा हूँ उसके बाद में बड़ भी गई होगी बहुत सारी की उसमें 18,000 प्लस आपका जो भी 92% DA को मिलाते है तो 25,560 रुपए आपके हो रहे हैं 137. कुछ आपका payment जो बन रहा है, 127. कुछ आपका जो पेमेंट एक गंटे का payment बन रहा है तो टोटल आपकी 6 गंटे की duty है जिसमें आप जोड सकते हैं दस बजे से सुबद 6 बजे तक की यह दिछ गंटे की आप डूटी करते हैं तो इन्टो आप 6 गंटा कर दीजिए यह payment आपका कितना बन जाता है वो आप देख सकते हैं उतना payment आपका night duty लाउंस का एक दिन का आपका बनता है इस calculation के आदार पर चाहिए यह आपका बिलकुल इस लेटर में क्लियर दिया हुआ है यह आप नाइट डूटी देते हैं और जो भी हाउस दस बज़े से च्छे बज़े के बीच में तो आपको यह बिलकुल लागू है इसके लिए आप कहीं भी जाके आप जो भी अपने जो भी जहापे भी आप का पेमेंट बनता है वहाँ पर आप यह बता सकते हैं इस लेटर के अनुसार कि यह पेमेंट आपका बनना चाहिए जो भी आपकी डूटी हाउस है उसके आदा अनुसार चाहिए आपको दस दिन डूटी लग रही है तो आपकी नाइट डूटी में इस हाउस में तो दस दि पर्डे का पर अपका प्यम्ट इसमें डाइट ड्रा अंस का बन रहा है तो इस परकार से आप देख सकते हैं जितने दिन आपकी डूटी लेगी उतनी ही दिन आपका ये पिमेंट इतना केलकोलेशन करके आपका बहिनलाच चाहिए जो भी अलाउंस है वह नाइट डूटे अल डिपार्टमेंट विद अर्ड रेडी फोर दा इसमें कंप्लेट आपका दिया हुआ है सभी जो भी फॉर्मेंशन है डिमिनिस्ट्री डिपार्टमेंट है जिनमें अपका जो भी एक एंडिट है जो भी इंपलोई है उनके लिए लागूर है ना चाहिए अल्रेडी पॉर्द पहले आप इसमें दिये हुएं भी हैं पहले से भी मिल रहा है जिनको जो भी है इसमें आप देख सकते हैं इस पॉर्ड इंपलोईंग डिपेंडिंग ओपन दा बेसिक पे कंसर्ण इंपलोई फोर दा ड्रोइंग ओफ दा और प्रमें नाइड डूटी एक्जेक्टिंग प जएदा बेसिक पे आपकी होती है तो आपके उसके लिए गलेबल नहीं रहेंगे तो जो भी नेक इंडेट हैं इसके लिए आपके कंसर्ण रहेगा बाकी की एक रूल ओर था पहले उसका रूल का इसमें नहीं दिये गए हैं कि जो भी है जो भी आपका पहले दो साल के जो भी आपका प्रियोजन प्रियड है उसमें भी यह रूल लागू नहीं रहता है लेकिन अभी फिलाल के लिए वह रूल हैक नहीं है इसके बारे में बिलकुल कंफरम नहीं है लेकिन यह नया लेटर जो आपका जारी किया गया था 2020 में इसके अनुसार आपका नाइट पर यह आपका पैमेट बनेगा इसमें आप देख सकते हैं यह कब से रहेगा एक जुलाई 2017 से इसका हिंदर वर्जन भी आपको मिल जाएगा हिंदी वर्जन भी आपको मिनिस्ट्री की वेबसेट पर या इसके जो भी है डियो पीटी की वेबसेट पर जाके आप चेक कर पा रहे हैं बहुत सारी यूनिटों में हैं बहुत सारी केंडेट को पेमेंट अभी तक पी नहीं मिल रहा है बहुत ज्यादा ड्राय दमकाई जाता है और उन आप जानकरी ले सकते हैं, अपनी उपिस में concern कर सकते हैं इसके लिए आपको payment